आज हम देखेंगे त्रिभुज की भुजाओं के मापों के योग और व्यवकलन से संबंधित गुण के कुछ उदाहरण। क्या निम्नलिखित मापों से एक त्रिभुज बनाया जा सकता है? हम जानते हैं कि त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं के मापों का योग तीसरी भुजा के माप से बड़ा होता है। चलिए इस समझ का यहाँ प्रयोग करें। अगर हम 12 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर को जोड़ते हैं तो प्राप्त परिणाम 22 सेंटीमीटर 8 सेंटीमीटर से बड़ा है। अगर हम 12 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर को जोड़ते हैं तो प्राप्त परिणाम 20 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर से बड़ा है। इसी तरह अगर हम 10 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर को जोड़ते हैं तो प्राप्त परिणाम 18 सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर से बड़ा है। तीनों स्थितियों को देखकर हम कह सकते हैं कि हम दिए गए मापों के आधार पर एक त्रिभुज बना सकते हैं। जरा सोचिए, दिए मापों से एक त्रिभुज बनाया जा सकता है या नहीं? यह ज्ञात करने के लिए क्या यह जरूरी है कि हम तीनों स्थितियों की जांच करें? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं, यह आवश्यक नहीं है। अगर हम छोटी दो भुजाओं के मापों का योग करते हैं और उसकी तुलना सबसे लंबी भुजा के माप से करते हैं, तब भी हम यह पता कर सकते हैं कि हम एक त्रिभुज बना पाएंगे या नहीं। अगर छोटी भुजाओं के मापों का योग लंबी भुजा की माप से बड़ा होगा तो यह दर्शाता है कि हम दिए मापों के उपयोग से त्रिभुज बना सकते हैं। लेकिन अगर छोटी भुजाओं के मापों का योग लंबी भुजा के माप से छोटा होगा तो यह दर्शाता है कि हम दिए मापों के आधार पर एक त्रिभुज नहीं बना सकते। जैसे यहाँ हम देखते हैं कि छोटी भुजाओं के मापों का योग है 10 सेंटीमीटर धन 8 सेंटीमीटर बराबर 18 सेंटीमीटर और सबसे लंबी भुजा है 12 सेंटीमीटर। चूंकि यहाँ 18 सेंटीमीटर बड़ा है 12 सेंटीमीटर से, इसलिए हम कह सकते हैं कि 12 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर के मापों से त्रिभुज बनाया जा सकता है। अगला उदाहरण, निम्नलिखित में से त्रिभुज की तीसरी भुजा की माप क्या होगी जिसकी दो भुजाओं की माप है 15 सेंटीमीटर और 22 सेंटीमीटर। जैसा कि आपको याद होगा, त्रिभुज की दो भुजाओं की मापों का योग तीसरी भुजा की माप से अधिक होता है, लेकिन दो भुजाओं की मापों का व्यवकलन तीसरी भुजा की माप से कम होता है। यहाँ त्रिभुज की दो भुजाओं के मापों का योग है 15 सेंटीमीटर धन 22 सेंटीमीटर बराबर 37 सेंटीमीटर, इसलिए तीसरी भुजा की माप 37 सेंटीमीटर से कम होना चाहिए। इसलिए तीसरी भुजा की माप 38 सेंटीमीटर नहीं हो सकती, यानी कि ऑप्शन 4 दिए सवाल का जवाब नहीं हो सकता। हम यह भी देखते हैं कि त्रिभुज की दो भुजाओं का व्यवकलन है 22 सेंटीमीटर ऋण 15 सेंटीमीटर बराबर 7 सेंटीमीटर। इसलिए तीसरी भुजा की माप 7 सेंटीमीटर या इससे कम नहीं हो सकती, यानी कि ऑप्शन दो और ऑप्शन एक भी दिए सवाल का जवाब नहीं हो सकता। जैसा कि आप जानते हैं, तीसरी भुजा की माप दो भुजाओं की मापों के व्यवकलन से अधिक लेकिन इनके योग से कम होना चाहिए। इसलिए अगर माप 7 सेंटीमीटर से बड़ा लेकिन 37 सेंटीमीटर से कम होगा तो ही हम एक त्रिभुज बना पाएंगे। ऑप्शन तीन में हमें त्रिभुज की तीसरी भुजा की माप 12 सेंटीमीटर दी गई है। चूंकि 12 सेंटीमीटर 7 से बड़ा है लेकिन 37 सेंटीमीटर से कम है, इसलिए इस माप के साथ हम एक त्रिभुज जरूर बना पाएंगे, यानी कि दिए सवाल का सही जवाब है ऑप्शन तीन। आज हमने सीखा त्रिभुज की भुजाओं के मापों के योग और व्यवकलन से संबंधित गुण के कुछ उदाहरण। अगले वीडियो में इससे संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएं देखेंगे।